Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC MTS का 6 अक्टूबर का प्रथम पाली का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 6 अक्टूबर के प्रथम पाली के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि संविधान के किस भाग में जो है नागरिकता का उल्लेख किया गया है। तो देखिए संविधान के भाग टू में जो है नागरिकता का उल्लेख किया गया है, तो भाग टू आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता का उल्लेख किया गया है, तो अनुच्छेद अगर पूछा जाए आगे के शिफ्ट में तो अनुच्छेद पाँच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह तक जो है नागरिकता से संबंधित उल्लेखित किया गया है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गंगा की सहायक नदी पूछी गई थी। तो देखिए ऑप्शन मुझे बच्चों के द्वारा मिले नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि गंगा की जो सहायक नदियां हैं ना, एक तो आपका यमुना हो गया, घाघरा, बागमती, रामगंगा, करनाली, ताप्ती, गंडक, कोसी और सोन नदी, ये सब जो है गंगा की सहायक नदियां हैं। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि संविधान दिवस ये जो है कब मनाया जाता है। तो देखिए प्रतिवर्ष संविधान दिवस जो है ये 26 नवंबर को मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है भारत का संविधान अपनाया गया था, इसलिए 26 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष संविधान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता यानी एसोसिएटेड विथ रिलीजन ये जो है किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो देखिए धार्मिक कार्यों के प्रबंध की जो स्वतंत्रता है ना ये आपका अनुच्छेद 26 में जो है वर्णित है, तो अनुच्छेद 26 आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि FIFA was established in which country, यानी फीफा की स्थापना जो है ये किस देश में हुआ था। तो देखिए फीफा की जो स्थापना है ना ये आपका पेरिस फ्रांस में हुआ था, तो पेरिस फ्रांस आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले फीफा की स्थापना कब हुई थी, तो ये 21 मई 1904 को हुआ था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम में जो है फीफा का फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है ना वो federation international de football association होता है, और इसका जो हेडक्वार्टर है फीफा का ये ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हवा महल का निर्माण ये जो है किसने करवाया था। तो देखिए हवा महल का जो निर्माण है ना ये सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था, तो सवाई प्रताप सिंह आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
बात कर ले हवा महल का निर्माण, ये जो है कब हुआ था? तो देखिए हवा महल का जो निर्माण है ना, ये 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा करवाया गया था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और इसके वास्तुकार पूछा जाता है एग्जाम में, हवा महल के जो वास्तुकार थे ना, यानी किसने डिज़ाइन किया था, तो लालचंद उस्ताद द्वारा जो इसे डिज़ाइन किया गया था। और ये हवा महल किस राज्य में है? तो ये राजस्थान राज्य के जयपुर में है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्लेस, सॉरी आपका ये इंग्लिश से प्रश्न आया था, ठीक है, इंग्लिश में जो है प्रश्न बच्चों के द्वारा भेजे गए हैं। Place where words are kept, ये जो आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से आया था, तो place where words are kept जहाँ पे रखा जाता है एवियरी में रखा जाता है, तो एवियरी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर एफिशिएंट का जो एंटोनिम पूछा गया था, तो देखिए एफिशिएंट का जो आ, हिंदी का मतलब होता है ना वो कुशल होता है, और इसका ऑप्शन में आपका आइडल दिया हुआ था, तो एफिशिएंट का जो एंटोनिम होगा ना वो आइडल हो जाएगा। इसके अलावा डेलिकेट भी जो एफिशिएंट का एंटोनिम होगा, यूजलेस भी होगा, इनएडिक्वेट भी होगा, तो ये सब जो होंगे एफिशिएंट का जो है एंटोनिम हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हरे शैवाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो देखिए हरे शैवाल यानी जो ग्रीन एल्गे होते हैं ना, इसे जो है क्लोरोफाइसी के नाम से जाना जाता है, तो क्लोरोफाइसी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले लाल वर्णक को किस नाम से जाना जाता है, तो लाल वर्णक को जो है ये रोडोफाइसी के नाम से जाना जाता है। बात कर ले भूरा वर्णक को जो है किस नाम से जाना जाता है, तो भूरा वर्णक को जो है ये फियोफाइसी के नाम से जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। बच्चों के द्वारा और भी क्वेश्चन मुझे मिले हैं जिसको मैं डाउट लग रहा है, आप कमेंट करके बताइएगा कि वो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि नहीं। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि name of which central university in Ladakh, यानी लद्दाख में जो है कौन सा सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, तो आपके ऑप्शन में अगर सिंधु यूनिवर्सिटी दिया होगा ना तो सिंधु यूनिवर्सिटी आपका करेक्ट हो जाएगा। एक बच्चे ने मुझे ये क्वेश्चन भेजा कि 2016 में जो है शिशु मृत्यु दर पूछी गई थी, तो देखिए 2016 में शिशु मृत्यु दर आपको जो है कमेंट करके इसका जवाब देना है कि ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था या फिर नहीं। एक बच्चे ने जो है मुझे भेजा कि 2004 में कहाँ पर जो है वो सुनामी आया था, ये क्वेश्चन भी जो है मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं। और एक क्वेश्चन आपका ये मिला था कि बोरोबंदर मंदिर ये जो है कहाँ पर स्थित है, इसका जवाब जो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे, तो देखिए भारत के जो प्रथम उपराष्ट्रपति थे ना ये सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। तो और इनका कार्यकाल कब से कब तक रहा था, तो उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक रहा था, तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन यानी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ का मुख्यालय जो है ये कहाँ पर है, तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का जो मुख्यालय है ये ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में है, तो ल्यूसाने आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी, तो 7 जनवरी 1924 में हुआ था, और कहाँ पर हुआ था, तो ये पेरिस फ्रांस में हुआ था। वहीं अगर बात कर ले इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थान पूछा गया था। तो देखिए गौतम बुद्ध का जो जन्म है ना, ये लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। और कब हुआ था? तो पाँच ईसा पूर्व में हुआ था। वहीं अगर बात कर लें इनकी निधन कब हुई थी तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। और कहाँ पर हुआ था? तो ये कुशीनगर में हुआ था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इनका अन्य नाम एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए इनका जो गौतम बुद्ध का अन्य नाम है ना, वो सिद्धार्था गौतमा है। और इनके पिता का नाम जो है वो सुधो शुद्धोधन है और माता का नाम जो है ये माया देवी है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राष्ट्रीय हिंदी दिवस ये जो है कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो है ये आपका प्रतिवर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है संविधान सभा ने हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा दिया था, इसलिए जो प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो है ये 14 सितंबर को मनाया जाता है। वहीं अगर बात कर ले विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। और ग्यारहवां जो विश्व हिंदी सम्मेलन था ना, वो अट्ठारह से 20 अगस्त 2018 का मॉरिशस में आयोजित किया गया था। और आपको कमेंट करके जवाब देना है कि बारहवां जो विश्व हिंदी सम्मेलन होगा जो कि 2021 में होगा, ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इंटरप्रीटर ऑफ मेलोडीज पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ना, ये झुम्पा लहरी है। तो झुम्पा लहरी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि तेजस जेट लड़ाकू विमान ये जो है किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो देखिए ये जो तेजस जेट लड़ाकू विमान है ना, ये एच ए एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा जो है इसे विकसित किया गया है। तो एच ए एल आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है। सॉरी यहाँ पे क्वेश्चन गलत टाइप हो गया है। विजय घाट में जो है किसकी समाधि है ये पूछा गया था। तो देखिए विजय घाट पर जो है ये लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल है जो कि नई दिल्ली में है। तो लाल बहादुर शास्त्री आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एलईडी बल्ब में किस अर्धचालक यानी किस सेमीकंडक्टर का जो है यूज़ किया जाता है। तो देखिए एलईडी बल्ब में जो है ये गैलियम आर्सेनाइड या फिर गैलियम फॉस्फाइड सेमीकंडक्टर का जो है प्रयोग किया जाता है। तो गैल, गैलियम आर्सेनाइड और गैलियम फॉस्फाइड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाए। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले जो कि 100% रियल और जेन्युइन है। और इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन अगर आपको याद है तो आप कमेंट करके जो है क्वेश्चन को बता सकते हैं। मैं ऑल शिफ्ट में जो है सारे क्वेश्चन जो आपको इंक्लूड कर दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू ऑल।